ये पहाड़ी इलाका भारत पाकिस्तान सीमा से कुछ किलोमीटर दूर है। मोहम्मद शेख पास ही के एक गांव में रहते हैं। कुछ घंटे चलने के बाद आखिर उन्हें वो चीज़ मिल गई जिसकी उन्हें तलाश थी। ये गुच्ची है, एक किस्म का जंगली मशरूम, और ऐसे एक किलो मशरूम की कीमत पचास हजार रुपए तक हो सकती है। तो उनसे वो तीन चार महीनों तक अपने परिवार का खर्च जुटा सकते हैं।
मुश्किल पड़ते हैं चढ़ने का, ढूंढने का, और डर भी है हर चीज़ का, जानवर का भी है। लेकिन तो भी हम इसलिए इनको ढूंढते थे क्यों हम हमारी नौकरी नहीं है, कोई चीज़ नहीं है, इस करके हम मजबूर हैं, इस करके हम ये रिस्क लेते हैं, अपनी जान को खेल रहे हैं।
ऐसे दूर दराज के इलाकों में जहां गोलीबारी कर्फ्यू जिंदगी का हिस्सा है, काम कम ही मिलता है। ऐसे में गुच्ची का महत्व और बढ़ जाता है। ये साल के बस दो महीनों में उगते हैं। इस कठिन रास्ते पे चल के हमें दो और मोरेल मशरूम मिले हैं। मतलब एक पूरी सुबह में पहाड़ चढ़ के हमको टोटल तीन मशरूम मिले हैं। अभी ये बहुत सालों से कश्मीर में उनके खाने में इस्तेमाल होता था, लेकिन पिछले पाँच से छः सालों में इसका जो डिमांड है वो अंतर्देशीय बाज़ार में बहुत बढ़ गया है और इसलिए इसका दाम भी बहुत बढ़ गया है। कश्मीर के पहाड़ों से गुच्ची यहाँ पहुँचते हैं। इनके स्वाद ने दुनिया भर के शेफ का ध्यान खींचा। मुंबई के इस रेस्टोरेंट में सूखे मशरूम का ये डिश खास माना जाता है।
Top restaurants in the world
दुनिया के बड़े रेस्तरां के मेन्यू में ये मशरूम है।
using all these rare lost ingredients and bringing and putting them as highlight on your plate and like giving that attention and giving those ingredients focus have become what restaurants worldwide are doing.
इस तरह के मुश्किल से मिलने वाली चीज़ों पर दुनिया भर के रेस्टोरेंट नज़र रखते हैं ताकि उन्हें अपने मेन्यू में शामिल कर सकें।
भारत में मिलने वाले लगभग 90 फीसदी गुच्ची एक्सपोर्ट कर दिए जाते हैं। वे दूसरे देशों में भी मिलते हैं, पर कश्मीर के लोगों के लिए इनकी कीमत कहीं ज्यादा है, जिनकी जिंदगी की मुश्किलें इनसे थोड़ी कम हो जाती है। योगिता लमाए, बीबीसी कश्मीर।